वेलकम तो आर्ट पैशन, रिमेंबर तो सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेस बेल आइकोन फो नोटिफिकेशन या किसी दूसरे आर्टिस्ट की डिजाइन को कॉपी करना गलत है या किसी आर्टिस्ट की डिजाइन से इंस्पिरेशन लेना या उसकी डिजाइन को रेफरेंस लेके डिजाइन बनाना गलत है चोरी किसे कहते हैं, डिजाइन की चोरी किसे कहते हैं अगर आप इन सारे सवालों में गिरे हुए हो तो उनके जवाब आपको इस वीडियो से जरूर मिल जाएंगे इन सारे सवालों के मैं जवाब दू उससे पहले मैं जो कर रही हूँ इस वीडियो में उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दू मैं अपनी एक सहली है जिसने मुझ पे विश्वास किया कि मैं उसकी पैंट खराब नहीं करूंगी तो मैं उसकी पैंट के उपर फैविक्रिल के एक्रिलिक कलर से एक ट्राइबल जोमेट्रिकल डिजाइन बना रही हूँ और मैं चाहती तो ये सारा डीटेल वर्क कौन से कर सकती थी लेकिन मैं डीटेल वर्क ब्रश से कैसे करते हैं उसकी भी practice कर रही हूं तो खेर अब हम अपने जो सवाल उठे है उसके बारे में बात करते हैं किसी भी artist की design को copy करना उसे कहते हैं कि हम जब किसी artist की design को ditto to ditto जैसे कि यहां भी मैं कुछ बना रही हूं वो design मैंने किसी artist ने पहले बनाई है उससे मैं परफेक्ली उसी तरह से अगर कॉपी कर रही होती तो उससे डिजाइन की कॉपी करना कहते हैं और ये घलत है अगर आप इस तरह से कॉपी करके दुसरों को ऐसा बता रहे हो कि ये आपने क्रियेट किया है तो जी हां ये घलत है अगर आप इस तरह से copy करते हो और आप कहीं पे भी post करते हो तो आपको original artist को credit देनी पड़ेगी यही एक particular रीत है यह ऐसी रीत है, यह ऐसे संसकार है, यह ऐसे rules and regulations है जो art community follow करती है कहीं पे लिखे नहीं है लेकिन वो follow करती है दूसरे artist को respect के तौर पे यह rule हम follow करते है तो इसलिए credit भी आपको इसी तरह से देनी पड़ेगी जहां पे सब की नजर पड़े ऐसा नहीं है कि आपने पूरा लंबा सा एक post लिखा, hashtag लिखे और फिर end में एक tale पे आप लिखते हो कि design inspired by या copy by ब्ला ब्ला आर्टिस यहां पे आपके घलत intention दिख जाते है क्योंकि अगर ये design बहुत ही popular है तो सबने देखी होगी तो पता चली जाता है कि इसका real artist, original artist कौन है क्यों हमें credit देनी है because हर एक की बसकी ये बात नहीं है नई नई design को बनाना ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं बहुत सालों की practice के बाद बहुत साल की मेहनत के बाद आपके पास ये एक ability आती है या तो ये खुदरत की देन होती है कि आप एक नई design create कर पाओ तो उसी respect के लिए अगर आप किसी भी artist की design ditto copy करते हो तो credit उस तरह दो जैसे सबको पता चले intention सही रखो reference या inspiration हम ले सकते हैं जी हाँ हम ले सकते हैं और उसी तरह से हर कोई नया artist अपनी learning journey की शुरुआत करता है सबसे पहले वो दूसरे artist जो पहले से artist है famous है जिनकी design हमें अच्छी लगती है उनकी design हम reference के तौर पे लेते हैं और उसी में से हम कुछ बनाते हैं या तो ऐसा similar कुछ बनाते हैं या कुछ अपना idea डाल के हम कुछ बनाते हैं तो ये जो हम करते हैं वो inspired by होता है अगर हम ऐसा करते हैं और inspiration बहुत ही striking है like बहुत ही similar है तो आपको for sure credit देनी चाहिए ये दिखाता है कि आप उस artist का कितना respect करते हो अगर आप किसी की design से सिर्फ like help किसी inspiration लेते हो और बाकी का सब खुद आप अपना डालते हो उस design में तो ऐसे हालत में अगर आप credit नहीं भी देते हो तो चलेगा अब एक category आती है उथान तरी की चोरी की और इसके बारे में मैं अपने passion से लेके profession तक का मैंदी की art का business कैसे शुरू करते हैं उस video में मैं इसके बारे में बात कर चुकी हूँ उठाते हैं वो खुद कुछ नहीं करते इंस्पिरेशन भी नहीं लेते copy भी नहीं करते कुछ नहीं करते वो दुसरे जो famous artist होते हैं ज्यादा तर ये बेवकूफ लोग famous artist के ही काम को उठाते हैं screenshot ले लेते हैं या तो उनकी जो काम होते हैं उनकी जो famous artist का काम है और famous work है जो ये लोग उठाते हैं जो सबने देखा हुआ होता है इसे चोरी ही कहते हैं अगर famous artist का काम भी नहीं आप उठा रहे हो किसी और का भी इस तरह से उठाते हो तो उसे चोरी ही कहते हैं और ये बिल्कुल गलत है गलत है क्योंकि एक तो आप किसी का काम चोरी कर रहे हो अपना दिखा रहे हो और फिर उस चोरी के काम से आप customer दून रहे हो कितने लोगों को आप बेवकुफ बनाओगे तो ये काम कभी भी मत करो नए artist जब हम होते हैं तो confusion होता है और कई बार इसी confusion में हम गलती कर जाते हैं तो इसी लिए ये वीडियो मैं बना रही हूं क्योंकि बहुत सारे ऐसे नए artist है जो मेरे वीडियो को देखते हैं तो मैं नहीं चाहती कि अंजाने में हुई गलती की वज़ा से उनको आगे जाके मुश्किलों का सामना पड़ जाए क्योंकि अगर आप घलती से भी किसी artist की design को copy करते हो और या तो inspired होके उसे डालते हो और credit नहीं देते हो तो कई बार आपके account को report कर दिया जाता है और वो report हुआ account suspend भी हो जाता है तो मैं नहीं चाहती कि कोई भी नए artist के साथ ऐसा हो और मैं ये भी जानती हूँ कि नए artist हैं हम हमेशा शुरुआत करते हैं तो दूसरे बड़े artist जो already established है जिनका हमें काम अच्छा लगता है उनकी design से हम inspiration लेके ही अपना learning जो journey है वो शुरुआत करते हैं ऐसे कि अगर आप मेरे tutorial से सीख रहे हो तो जाहर है कि आप लोग मेरी design copy करोगे आप उससे inspired जरूर होगे वो बहुत ही natural है लेकिन अगर आप ऐसा करते हो और credit नहीं देते हो तो वहाँ पे lack of respect आप मुझे respect नहीं कर रहे हैं काम को respect नहीं कर रहे हो ऐसा बहार आता है कई बार आपका ये intention ना भी हो तो भी किसी को ऐसा लग सकता है तो ये सारी complication को अगर avoid करना है तो very simple अगर आप किसी की भी design को copy करते हो कई लोग इसलिए भी copy करते हैं और credit सबसे पहले देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि famous artist की design को copy करेंगे तो वो लोग आपकी post को अपनी story में या इंस्टा पे डालेंगे तो आपको थोड़ा सा traffic मिल जाएगा ये भी intention होता है लोगों का intention चलो कोई भी हो आपने credit दी है ये बात आपने सही की है तो इस तरह से भी लोग अपने अपने काम को अपने आपको promote करते हैं ये मैंने तरीका दिखा दिया है आपको लेकिन जो चोरी वाली हरकत है उससे आप बिल्कुल भी दूर रहिए अब ऐसा होता है कि कई artist famous artist like बहुत popular artist किसी और दूसरे artist के पास जाता है कुछ सीख के आता है लेकिन लोगों को नहीं बताता वो सिक्रेट रखता है वो बताना नहीं चाता ऐसा भी लोग करते हैं क्यों करते हैं? वो आप मुझे बताएं हर एक चीज़ अगर मैं ही आपको बताने लोगोंगी तो बात्चीत कैसे होंगी? इतनी सारी बाते मैंने आपको बता दी तो आप मुझे ये बताएं कि ये artist ऐसा क्यों करते हैं? अगर किसी से सीख के आते हैं तो वो बताने में शर्म कैसी? तो हम बहुत जल्दी वाफस मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए आप कमेंट के जरिये मुझे बताते रहे हैं कि ये artist ऐसा क्यों करते हैं? क्यों कतराते हैं? क्यों शर्माते हैं? कि वो किसी और artist से कुछ सीख के आया है हमारे वीडियो से सीखेंगे और नहीं बताएंगे चलेगा किसी को पता नहीं चलेगा लेकिन कोई artist के पास खुच जाके सीख के आएंगे और नहीं बताएंगे तो कही ना कहीं से तो पता चली जाएगा ठीक है? मेरी बाते, मेरी gossip चलती रहेगी हम बहुत जल्दी वापस आते हैं तब तक के लिए, stay blessed, stay inspired start in a right direction is always a right thing so thank you everyone, see you, bye bye, take care, see you लेकिन कोई बताएंगे